यानी कि अगर पत्नी की FIR में ऑफेंस होना पाया जाता है, तब भी पति के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होगी। पत्नी कंप्लेंट करते समय इस बात का ध्यान रखती है, किसी भी तरह का कोई लूप होल या कोई कमी ड्राफ्टिंग में ना रह जाए, जिससे कि पति बाद में बच जाए। अगर सेक्शन 498A के इंग्रेडिएंट्स पूरे होते भी हैं तो भी चार सौ अट्ठानवे को खत्म किया जा सकता है। नमस्कार दोस्तों, Legal Gurukul में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, जहां मिलती है आपको सही लीगल नॉलेज और सही लीगल एडवाइस। दोस्तों, आज हम ऑनरेबल Supreme Court की एक लेटेस्ट और लैंडमार्क जजमेंट पर बात करेंगे, जिसमें ऑनरेबल Supreme Court ने न केवल चार सौ अट्ठानवे के केस को खत्म किया, पति को रिलीफ दिया, बल्कि पुलिस को और कोर्ट को ये डायरेक्शन दी कि पत्नी की कंप्लेंट पर बेवजह से, धड़ल्ले से पति पर चार सौ अट्ठानवे ना लगाया जाए। दोस्तों, अपनी जजमेंट में ऑनरेबल Supreme Court ने बताया कि कैसे पत्नी कंप्लेंट करते समय इस बात का ध्यान रखती है कि चार सौ अट्ठानवे ए के सभी इंग्रेडिएंट्स, सभी कंडीशंस पूरी हों, किसी भी तरह का कोई लूप होल या कोई कमी ड्राफ्टिंग में ना रह जाए जिससे कि पति बाद में बच जाए। लेकिन ऑनरेबल Supreme Court का कहना था कि इन सब के बावजूद भी चार सौ अट्ठानवे ए के केस को खत्म किया जा सकता है, पति को रिलीफ दिया जा सकता है। यानी कि अगर पत्नी की FIR में ऑफेंस होना पाया जाता है, तब भी पति के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होगी, पत्नी के चार सौ अट्ठानवे के केस को खत्म किया जा सकता है। दोस्तों, अपनी जजमेंट में ऑनरेबल Supreme Court ने पति पक्ष को बहुत बड़ी राहत दी, ये कहकर कि अगर पत्नी अत्याचार का आरोप लगाती है, मार पिटाई का आरोप लगाती है, तो भी पति पर मैकेनिकल तरीके से चार सौ अट्ठानवे ए नहीं लगाया जा सकता। दोस्तों, ये वीडियो पति देखे ना देखे, लेकिन पत्नी को जरूर देखना चाहिए ताकि उसे पता लगे कि किस तरह से चार सौ अट्ठानवे का मिसयूज किया जाता है। और अगर आपका केस जेन्युइन है तो आपने ये गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है जो कि इस केस में पत्नी के द्वारा की गई थी। दोस्तों, वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आने वाले समय में ये जजमेंट एक लैंडमार्क जजमेंट होगी, इसलिए आपने वीडियो को अंत तक जरूर देखना है। और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दीजिए। इनकेस आपकी कोई भी लीगल समस्या है, कोई भी लीगल प्रॉब्लम है, तो वो आप मुझे भेज सकते हैं। यदि आप अर्जेंटली मुझसे बात करना चाहते हैं, अपने मैटर को डिस्कस करना चाहते हैं, तो आप ईमेल से भी मुझसे वन टू वन सेशन की अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। दोस्तों, इस केस में पति पत्नी की मैरिज सन 2008 में होती है और 2012 में उनके घर एक बच्चा भी पैदा होता है। दोस्तों, शादी के 10 साल के बाद यानी कि सन 2019 में पति के द्वारा पत्नी से तलाक लेने के लिए क्रुएल्टी के ग्राउंड्स पर डाइवोर्स का केस फाइल किया गया।
सन 2020 में पति की मां यानी कि सास के द्वारा पत्नी पर घरेलू हिंसा, डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट का केस फाइल किया गया। दोस्तों, जैसे ही पति और सास के द्वारा ये केसेस फाइल किए गए तो पत्नी ने बदला लेने के लिए पति और उसके परिवार पर चार सौ अट्ठानवे की FIR दर्ज करा दी। पत्नी का आरोप था कि उसे ससुराल में तंग किया जाता था, उस पर अत्याचार किए जाते थे, उससे दहेज की डिमांड की जाती थी। यानी कि पत्नी ने इस बात का ध्यान रखा कि कंप्लेंट में चार सौ अट्ठानवे के सभी इंग्रेडिएंट्स पूरे हो जाएं और पति को कहीं भी कोई रिलीफ ना मिले। दोस्तों, पत्नी की कंप्लेंट पर पुलिस के द्वारा चार सौ अट्ठानवे की FIR दर्ज कर ली गई। इसके बाद इन्वेस्टिगेशन करके पुलिस ने केवल पति के खिलाफ चार सौ अट्ठानवे का चालान फाइल किया और बाकी दोषी यानी कि सास ससुर या अन्य ससुराल वालों को FIR में से निकाल दिया। दोस्तों, इसके बाद पति के द्वारा पत्नी की FIR को क्वैश करने के लिए हाई कोर्ट में क्वैशिंग पिटीशन फाइल की गई, लेकिन हाई कोर्ट में पति की क्वैशिंग पिटीशन को डिसमिस कर दिया गया और पति पर चार सौ अट्ठानवे का केस चलाने के निर्देश दिए गए। इसके बाद पति के द्वारा हाई कोर्ट के ऑर्डर को ऑनरेबल Supreme Court में चैलेंज किया गया। दोस्तों, इस केस में ऑनरेबल Supreme Court ने चार सौ अट्ठानवे के रिगार्डिंग कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ऑब्जर्व किए और ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपने भी अपने केस में याद रखने हैं यदि आप पत्नी के चार सौ अट्ठानवे के केस को खत्म कराना चाहते हैं। दोस्तों, सबसे पहला पॉइंट है नेचर ऑफ एलिगेशन का। दोस्तों, ऑनरेबल Supreme Court के द्वारा ऑब्जर्व किया गया कि पत्नी के द्वारा जो एलिगेशन लगाए गए थे वो बहुत ही सामान्य थे और जनरल नेचर के थे। पत्नी ने उस पर किए गए अत्याचार का कोई भी स्पेसिफिक एलिगेशन नहीं लगाया था और ना ही कोई स्पेसिफिक इंस्टेंस के बारे में जिक्र किया था। पत्नी ने अपनी कंप्लेंट में ये तो लिख दिया था कि उस पर अत्याचार हुआ, उसे हरेस किया गया, लेकिन पत्नी ने उस अत्याचार के बारे में ना ही कोई स्पेसिफिक तारीख बताई और ना ही कोई स्पेसिफिक समय बताया। दोस्तों, ऑनरेबल Supreme Court का अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट था कि पत्नी ने कब चार सौ अट्ठानवे की कंप्लेंट फाइल करी है। इस पर ऑनरेबल Supreme Court का कहना था कि क्योंकि पति के द्वारा डाइवोर्स का केस फाइल किया गया था, सास के द्वारा डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट का केस फाइल किया गया था, ऐसे में पत्नी ने चार सौ अट्ठानवे का केस केवल एक काउंटर ब्लास्ट यानी कि बदले की भावना से किया गया था। ऑनरेबल Supreme Court का तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट था कि पत्नी ने चार सौ अट्ठानवे ए फाइल करने में कितना डिले किया, कितनी देरी की। दोस्तों, ऑनरेबल Supreme Court ने इस केस में ऑब्जर्व किया कि पति के डाइवोर्स केस फाइल करने के दो साल के बाद और सास के द्वारा जो डीवी एक्ट का केस फाइल किया गया था उसके छह महीने के बाद पत्नी ने चार सौ का केस फाइल किया था। दोस्तों, पत्नी ने चार सौ अट्ठानवे के केस फाइल करने में देरी तो करी ही थी, लेकिन पत्नी ने उस देरी को, उस डिले को कहीं भी एक्सप्लेन नहीं किया था कि क्यों पत्नी ने इतना समय लगाया। कायदे से तो जैसे ही पति पत्नी की लड़ाई झगड़ा होता है या पत्नी अपने मायके चली जाती है तो उसे इमीडिएटली चार सौ अट्ठानवे का केस फाइल करना चाहिए, लेकिन इस केस में तकरीबन दो साल का डिले था, देरी थी। दोस्तों, इस केस में ऑनरेबल Supreme Court ने हाई कोर्ट के डिसीजन पर भी अपनी निराशा जताई। Supreme Court का कहना था कि सेक्शन 482 में हाई कोर्ट को इनहेरेंट पावर्स इसलिए दी गई हैं ताकि जहां पर भी कोर्ट को लगे कि कानून का दुरुपयोग किया जा रहा है, वहां पर चार सौ बयासी का उपयोग करके पीड़ित को इंसाफ दिया जाए। दोस्तों, इसके बाद ऑनरेबल Supreme Court ने देश के सभी कोर्ट्स को आदेश दिए, ये कहा कि सभी कोर्ट की ये ड्यूटी बनती है कि पत्नी के द्वारा जो भी एलिगेशन लगाए जाते हैं उनकी बाकायदा डीपली स्क्रूटनी की जाए, ये देखा जाए कि उनमें सच्चाई है या नहीं है, क्या प्रथम दृष्टया केस बनता है या नहीं बनता है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि केवल बदले की भावना से पति पर केस किया गया है। दोस्तों, Supreme Court के इस पॉइंट पर पत्नी का कहना था कि ये सब एविडेंस की बातें हैं, एविडेंस से ट्रायल में ही ये स्थापित होगा कि पति ने अत्याचार किया है या नहीं किया है। दोस्तों, यहाँ पर ऑनरेबल Supreme Court ने एक ऐसी बात कही जो कि चार सौ अट्ठानवे के केसेस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और जानने लायक है। दोस्तों, ऑनरेबल Supreme Court का कहना था कि भले ही FIR और चार्जशीट में चार सौ अट्ठानवे ए के ऑफेंस का होना दर्शाते हैं, लेकिन अगर कोर्ट को ये लगता है कि पत्नी ने बदले की भावना से और केवल और केवल पति पक्ष को हरास करने के लिए चार सौ अट्ठानवे का केस किया है, तो कोर्ट चार सौ अट्ठानवे की FIR को रद्द कर सकती है। यानी कि अगर सेक्शन 498 ए के इंग्रेडिएंट्स पूरे होते भी हैं तो भी चार सौ अट्ठानवे को खत्म किया जा सकता है। ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि कोर्ट को मैकेनिकली एक धड़ल्ले से पति पर चार सौ अट्ठानवे ए चलाना ही होगा। दोस्तों, Supreme Court का यह भी कहना था कि पत्नी अपने केस को चार सौ अट्ठानवे में लाने के लिए ये इंश्योर करके चलती है कि जो भी एलिगेशन वो लगा रही है वो उसके दायरे में आते हैं या नहीं आते हैं। इसलिए पत्नी ड्राफ्टिंग के समय एडवोकेट्स या लीगल प्रोफेशनल्स की मदद लेती है ताकि किसी भी तरह का कोई लूपहोल ना रह जाए, कोई कमी पेशी ना रह जाए। लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि कोर्ट को अपनी आंखें बंद करके रखनी है। कोर्ट की ये जिम्मेदारी है कि उसे वो चीज देखनी है जो कि पत्नी नहीं दिखाना चाहती है, और वो है बदले की भावना से किया गया, केवल और केवल पति को हरास करने के लिए किया गया चार सौ का केस। दोस्तों, ऑनरेबल Supreme Court का यहां तक कहना था कि मैट्रिमोनियल इश्यूज में एक टेक्निकल और हाइपर सेंसिटिव अप्रोच नहीं ली जा सकती। ये बात उन्होंने पति पत्नी दोनों के लिए कही, साथ ही पुलिस के लिए भी कही और कोर्ट के लिए भी कही, क्योंकि वो एक मैकेनिकल तरीके से 498 के केस को हैंडल कर रहे हैं। यहाँ पुलिस को भी समझना होगा कि पत्नी के द्वारा पुलिस की पावर का गलत इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, इन सबको देखते हुए ऑनरेबल Supreme Court ने पति के पक्ष में फैसला सुनाया और पत्नी की 498 की FIR को रद्द कर दिया, खत्म कर दिया। तो दोस्तों, अब आपको निराश होने की जरूरत नहीं है। अगर पत्नी ने सोची समझी साजिश के तहत, प्लानिंग के तहत आप पर 498 की FIR दर्ज कराई है, उसमें ऐसे एलिगेशन लगाए हैं जो कि 498 के दायरे में आते हैं, तो भी कोर्ट पत्नी की 498 को खत्म कर सकती है। अगर पत्नी ने आपको फंसाने के लिए, आपको हरास करने के लिए 498 का दुरुपयोग किया है। दोस्तों, इस केस, इस जजमेंट पर आपके क्या विचार हैं जरूर शेयर कीजिएगा। यदि आपकी कोई लीगल समस्या है, लीगल प्रॉब्लम है, तो वो भी आप मुझे भेज सकते हैं। इस जजमेंट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां जाकर के आप इसे डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और अपने केस के फैक्ट्स के अनुसार यूज भी कर सकते हैं। तो आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगली बारी मिलेंगे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।